हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि Enerdyna Advance आती है वो पशुओं को कितने दिन तक लगातार दे सकते हैं गजब के फायदे के लिए। तो Enerdyna Advance आपके पशुओं को लगातार कितने दिन देना चाहिए, बहुत इस तरह के पशुपालक हैं उनके कमेंट्स भी आते हैं कि सर जो Enerdyna Advance आती है इसको हम लगातार पशुओं को कितने दिन तक दें जिससे कि ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलते हैं। कई इस तरह के कमेंट्स आते हैं क्या ये Enerdyna Advance हम पशुओं को दो महीना तीन महीना लगातार यदि हम दे सकते हैं क्या क्या बेनिफिट देखने को मिलेगा, वह भी आपको बताया जाएगा, देना सही है या नहीं। आज की वीडियो शॉर्ट बनाई गई है, चैनल पर नए आए हैं पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन ऑल वाला ऑप्शन में आपको पता है कि चैनल पर सही सटीक और साइंटिफिक मेथड से आपको जानकारी दी जाती है। देखो Enerdyna Advance आती है, ये पशुओं में जिस प्रकार से जिन पशुओं में दूध की मात्रा डाउन हो जाती है या ब्लड में ग्लूकोज का लेवल कम हो जाता है या जिस तरह से पशुओं की बॉडी में जिस प्रकार से अब कीटोसिस डिजीज़ हो जाती है, मिल्क फीवर है, अदर जो डिजीज़ या कई तरह की मेटाबॉलिक डिजीज़ है, उनमें इस Enerdyna Advance का उपयोग किया जाता है। वैसे भी Enerdyna Advance क्या काम करती है, मेरे चैनल पर वीडियो बनी हुई है, वो भी आप जाकर के देख सकते हैं। लेकिन यदि आप अपने पशु को यदि लगातार तीन से चार महीने यदि आप जो Enerdyna Advance देना चाहते हैं तो आप अपने पशुओं को भूल कर भी न दें। इतने दिन यदि आप अपने पशु को दे रहे हैं तो कोई बेनिफिट आपके पशु में देखने को नहीं मिलेगा, खर्चा भी आपका बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो कभी भी Enerdyna Advance यदि आप अपने पशु को जैसे दूध बढ़ाने के तौर पर, पशु की भूख बढ़ाने पर या पशुओं की एनर्जी को प्रदान करने के लिए आदर तौर पर यदि प्रयोग कर रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा यदि आप इसका प्रयोग कर रहे हैं तो 10 दिन से लेकर के 20 दिन, लास्ट 20 दिन होता है, तो ज़्यादा से ज़्यादा 10 दिन से लेकर के 20 दिन से ज़्यादा इसका उपयोग न करें। वह भी आपको 100 एम एल सुबह, 100 एम एल शाम, जो भी गाय भैंस होती हैं उनको यदि आप 100 एम एल सुबह दे सकते हैं, 100 एम एल शाम, जो भी बांट या दाना मिश्रण देता है उसे मिलाकर के आप अपने पशुओं को उनके साथ दे दें। लेकिन कहने का मतलब है कि 10 से 20 दिन ज़्यादा न दें। उससे क्या है कि आपके पशुओं में दूध की मात्रा का लेवल बढ़ा सकते हैं, पशुओं की एनर्जी को बूस्ट कर सकते हैं, साथ साथ में पशुओं की कमजोरी को दूर कर सकते हैं, ब्लड में ग्लूकोज का लेवल बढ़ा सकते हैं और अदर जो मेटाबॉलिक जिस प्रकार से कीटोसिस डिजीज़ होगी तो उसको आप कंट्रोल कर सकते हैं। या यदि आपका पशु खाना नहीं खा रहा है ब्याने के बाद में या बांट या दाना मिश्रण नहीं खा रहा है तो वहाँ पर भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। बहुत अच्छा रिजल्ट आपके पशु में वहाँ पर देखने को मिलता है। यदि यदि आपका पशु प्रेग्नेंट है उस स्थिति में यदि इस तरह की दिक्कतें हो जाती हैं तो भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। लेकिन देना कितना है, जो मैंने बताया कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको 20 दिन से ज़्यादा इसका उपयोग भूल कर भी न करें। बेटर रिजल्ट लेना है तो, वरना था आपको पशु में जितना रिजल्ट मिलना है वह आपके पशु में इन्हीं दिनों के बीच ही मिल जाएगा। 20 दिन तो उन पशु के लिए है जो दूध की मात्रा बहुत ज़्यादा लेना चाहते हैं या दूध की मात्रा पहले की तरह पशु की बढ़ाना चाहते हैं, कंटिन्यूटी उसकी में किसी भी तरह की एनर्जी डाउन हो चुकी है या कई इस तरह की जो बीमारियां हो चुकी हैं या उनकी कमजोरी दूर करना चाहते हैं तो, अन्यथा तो ये पाँच से दस दिन के अंदर ही इसका रिजल्ट का पता लग जाता है जो नॉर्मल पशुओं में। तो अब इसी तरह से यदि आपको अदर कोई लिक्विड दवा के बारे में यदि जानकारी लेनी है तो नीचे जाके कमेंट्स में लिखें, आपको शॉर्ट में वीडियो दी दी जाएगी। तो ये वीडियो इतना पशुपालक है उसके साथ शेयर करें। इसी तरह से वीडियो देखते रहें। Thanks, धन्यवाद।